दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप Instagram की search history ko kaise delete कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक, आप देख रहे हैं Technical Abhiyendra. तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, Instagram search history delete करने के हम आपको दो तरीके बताएंगे, तो आप लोग वीडियो के हर स्टेप को ध्यान से देखना। तो सबसे पहले आपको अपना Instagram ओपन कर लेना है। जब आप इसे ओपन करेंगे तो आपको राइट साइड में सबसे नीचे प्रोफाइल का लोगो मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे राइट साइड में आपको थ्री लाइन का ऑप्शन मिलता है सबसे टॉप पे, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है your activity का, तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों, जब बात Instagram history की हो रही है तो इन ऑप्शन के बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि आप अपने Instagram पर जो भी एक्टिविटी करते हैं वो यहाँ पर रिकॉर्ड होती रहती है। तो आपके सामने पहला ऑप्शन आ रहा है टाइम स्पेंट का। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे शो हो रहा है कि आप डेली कितना टाइम Instagram को यूज करते हैं। जैसे हमारा यहाँ पे डेली एवरेज दिखा रहा है कि हम सात मिनट डेली Instagram को यूज करते हैं। आप यहाँ नीचे मैनेज का ऑप्शन मिलता है, आप इसे मैनेज भी कर सकते हैं, टाइम सेट कर सकते हैं कि हम इतने टाइम से ज़्यादा हम Instagram यूज नहीं करेंगे। तो ये आपको एक वार्निंग मैसेज दे देगा कि आपका टाइम पूरा हो चुका है, आप इसे क्लोज कर सकते हैं। इसके बाद में आपको सेकंड ऑप्शन मिलता है फोटो एंड वीडियोज का। तो आप Instagram पर जो भी पोस्ट डालते हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद में आपको थर्ड ऑप्शन है इंटरेक्शन का। तो इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए जो भी आप कमेंट करते हैं किसी की पोस्ट पर, या फिर लाइक करते हैं, या फिर स्टोरी का रिप्लाई करते हैं, तो वो यहाँ पे सब शो हो जाएंगे। जैसे ही आप कमेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख लीजिए आपने किसकी किसकी पोस्ट पे आपने कमेंट किया है, तो ये सब आप देख सकते हैं। लाइक किसकी पोस्ट को किया है आप ये भी देख सकते हैं यहाँ से। इसके बाद में आपको अगला ऑप्शन मिलता है अकाउंट history का, आपको इस पर क्लिक करना है। दोस्तों, यहाँ पर आप अपने अकाउंट से रिलेटेड डिटेल देख सकते हैं कि आपने कब यूजर नेम चेंज किया है, कब आपने अपना नेम चेंज किया है, बायो कब चेंज किया है, ये सब डिटेल आप यहाँ से देख सकते हैं। अगला ऑप्शन आपको मिलता है रिसेंट सर्च का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आप जो भी search history में सर्च करते हैं वो यहाँ पे शो हो रहा है। तो यहाँ पर आपको क्लियर ऑल का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे क्लियर ऑल पे जब आप क्लिक कर देंगे तो ये आपकी जो search history है वो डिलीट हो जाएगी। लेकिन दोस्तों, आपको यहाँ पर आकर बार-बार history delete करने की ज़रूरत नहीं है। अभी हम इसका एक शॉर्ट ट्रिक आपको बता देंगे। आप वहाँ से बस जैसे ही Instagram ओपन करेंगे तुरंत आप history को delete कर सकते हैं। तो अभी हम यहाँ पे not now कर देते हैं।
इसके बाद में आपको वापस आना है। फिर आपको ऑप्शन मिलता है लिंक you visited का, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको दिखाएगा कि आपने Instagram से किन किन वेबसाइट पे विजिट किया है। जैसे मैंने यहाँ पे सिर्फ फेसबुक पे विजिट किया है तो यहाँ पे फेसबुक दिखा रहा है। इसके बाद में आपको वापस आना है। इसके बाद में आपको अगला ऑप्शन मिलता है आर्चिव का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर अगर आपने किसी स्टोरी को हाइड करके रखा है तो आप उसे यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद में आपको अगला ऑप्शन मिलेगा रिसेंटली डिलीटेड का, आपको इस पर क्लिक करना है। अगर आपने Instagram पे कुछ रिसेंटली डिलीट किया है तो आप उसे यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपने सारे ऑप्शन को देख लिया है। यहाँ पर आप केवल search history को डिलीट कर सकते हैं, अदर कोई हिस्ट्री को आप डिलीट नहीं कर पाएंगे। तो आपको search history delete करने का अब हम शॉर्ट ट्रिक बता देते हैं। तो आपको यहाँ से वापस आना है। यहाँ पर आपको सबसे नीचे ऑप्शन मिल रहा है सर्च का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में सबसे ऊपर आपको सर्च पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपकी search history शो हो जाएगी। आप यहाँ सी आल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपने जो भी सर्च किया होगा Instagram पे वो शो हो रहा है। तो आपको क्लियर ऑल का ऑप्शन यहाँ पे मिलता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लियर ऑल पे क्लिक कर दीजिए, तुरंत आपकी जो search history है वो डिलीट हो जाएगी। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से Instagram की search history को डिलीट कर सकते हैं। तो आज के video में बस इतना ही। अगर आपके मन में इस video से संबंधित कोई क्वेरी या कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों अगर आपको सबसे कम समय में बेहतर और सटीक जानकारी चाहिए तो आप हमारे चैनल Technical Abhiyendra को Subscribe कर लें। फिर मिलते हैं एक न्यू टेक वीडियो के साथ। धन्यवाद।